हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे किचन के tips लेके आई हूँ। साथ में कुछ चटपटा मज़ेदार भी बनाएंगे और साथ में हम कॉफ़ी भी बनाएंगे, वो भी हम जो प्याज काटने वाला चॉपर होता है ना उसमें बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर नहीं करेंगे और वीडियो को पूरा देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूले। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ये सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये सब करना बिल्कुल फ्री है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम लेंगे एक पेंसिल, इसे हम बनाएंगे फ़ोन रखने के लिए स्टैंड। तो कभी-कभी क्या होता है ना, वीडियो कॉल करना हो या फिर बच्चों को कुछ लिखना हो देख के तो प्रॉब्लम होती है, वहाँ पर स्टैंड नहीं होता है जब ज़रूरत हो तो वहाँ पर आप क्या करें, इस तरीके का पेंसिल ले लें और जो कपड़े सुखाने वाली क्लिप होती है ना वो ले लें। बस हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, एक पेंसिल और तीन कपड़े सुखाने वाली क्लिप और कुछ इस तरीके से हमें लगा लेना है। आप देख सकते हैं वीडियो में दो क्लिप को हम एक साइड लगाएंगे और एक को हम बीच में लगाएंगे इस तरीके से। और ये देखिए तैयार हो गया स्टैंड। अब इसके ऊपर आप फ़ोन रख सकते हैं और अपना काम आसानी से कर सकते हैं। वीडियो कॉल करना हो या फिर बच्चों को लिखना हो कुछ भी देख के तो ज़्यादा नीचे झुकने की ज़रूरत नहीं है। या फिर नीचे कभी-कभी होता है कि पानी नीचे होता है स्लैब के ऊपर, उसके ऊपर फ़ोन रख के काम करने में प्रॉब्लम होती है, तो आप इस तरीके से एक हल्का सा स्टैंड बना के अपना काम आसान कर सकते हैं। बहुत सिंपल सी है लेकिन काम की है। इस तरीके से आप घर पे स्टैंड बना के देखिएगा, बहुत अच्छा काम करता है ये। ये है कॉफ़ी। तो मैंने यहाँ पर, मेरे पास पाउच वाली कॉफ़ी थी तो मैंने इसे इनो की बॉटल में डाल के रखा है। तो कभी-कभी क्या होता है ना, कॉफ़ी रखे रखे पत्थर सी हो जाती है, हार्ड सा हो जाता है, जिसे कॉफ़ी बनाना मुश्किल हो जाता है। ख़राब नहीं होता है कॉफ़ी कभी भी, लेकिन वो जो पत्थर सा हो जाता है ना, उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ क्या करें आप। आप कोई भी पतला कपड़ा ले लें, कपड़ा ले लें या फिर टिश्यू पेपर ले लें, कोई भी आपके पास जितनी बड़ी बॉटल हो उसके हिसाब से उसे कपड़े को या फिर टिश्यू पेपर को फाड़ ले और उसमें डालें चावल। चावल के दस बारह दाने डालेंगे और इस तरीके से हम जो भी कपड़ा हो, तो कपड़ा है तो आप पोटली की तरह बना लें, अगर टिश्यू पेपर में कर रहे हैं तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसे सील कर दें हम, और इसे हम डाल देंगे कॉफ़ी जो आपकी बॉटल है उसके अंदर। तो आप यहाँ पे कपड़ा में बांध के डाल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर टिश्यू पेपर में डाल रहे हैं तो अच्छी तरीके से लॉक करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो चावल के दाने कॉफ़ी में गिर जाएंगे और फिर निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कॉफ़ी को अपना इस तरीके से पत्थर होने से बचा सकते हैं और बिना फ्रिज के आप इसे आराम से बाहर रख सकते हैं। तो चलिए कॉफ़ी अगर रख ही रहे हैं तो इसी के साथ कॉफ़ी भी बना लेते हैं। तो कॉफ़ी बनाएंगे आज इस तरीके के प्याज काटने वाले चॉपर जो होते हैं ना, ये तो सभी के घर में होते हैं और ये प्याज काटने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्याज क्या इसमें हर सब्जी भी बहुत बारीक कटती है। तो आज हम इसमें कॉफ़ी बनाएंगे। तो कॉफ़ी बना रही हूँ मैं, यहाँ पे दो तरीके के मेरे पास है, एक छोटा है और एक थोड़ा सा बड़ा है। तो मैंने छोटा वाला ही लिया है। अब इसमें लिए दो चम्मच कॉफ़ी, दो चम्मच चीनी और इसमें हम लेंगे दो से तीन चम्मच दूध। अब इसे हमें चला लेना है। जिस तरीके से हम प्याज काटते हैं ना, उसी तरीके से हमें इस तरीके से कर लेना है। मैं आपको दिखा रही हूँ नीचे किस तरीके से ग्राइंड हो रहा है, जिस तरीके से हम प्याज को कट करते हैं ना उसी तरीके से इसमें कॉफ़ी में भी देखिए झाग आ रहा है, आप देख सकते हैं। बस थोड़ी देर ही करनी है और झाग वाली कॉफ़ी बन के तैयार हो जाएगी। मैंने कहीं देखा था, किसी ने ट्राई किया था, तो मैंने सोचा चलो मैं भी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, ये होता भी है या नहीं इस तरीके से। तो झाग तो आ गई है, पर जैसे हम हाथ से बनाते हैं ना या मिक्सर ग्राइंडर में, उस तरीके से झाग नहीं आई है, लेकिन अच्छा कॉफ़ी बन के तैयार हो गया, देख सकते हैं आप। तो लीजिए ये गर्मा गर्म सर्दियों में कॉफ़ी बन के तैयार हो गया। इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने कोको पाउडर डाला है और ये टूथपिक से इस तरीके से मैं इसे डिज़ाइन कर देती हूँ, नहीं तो आप सिंपल भी ले सकते हैं इसे। तो सिंपल है लेकिन झाग आया है, आप देख सकते हैं अच्छा खासा आया है। तो कॉफ़ी इस तरीके से आप ट्राई कर सकते हैं। सर्दियों के मौसम में नए आलू भी आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो नए आलू के जो छिलके होते हैं ना बहुत पतले होते हैं, वो हाथों से रगड़ने से ही निकल जाते हैं। तो आप हाथों से रगड़ के भी निकाल सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को क्या होता है ना, आलू का छिलका बिल्कुल ही पसंद नहीं आता है, तो उनको निकालना, पूरा निकालना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस तरीके से चाकू से निकाल सकते हैं। तो इसमें फिलर की कोई ज़रूरत नहीं है, आप चाकू से ही आसानी से देखिए निकाल सकते हैं। और दो तरीका है मैं आपको बता रही हूँ। पहला तो आप हाथों से रगड़ के हल्का कर सकते हैं, ज़्यादा तो नहीं हाथों से निकलेंगे लेकिन निकल जाएंगे। और दूसरा चाकू से निकाल सकते हैं। तीसरा इस तरीके के जो बर्तन धोने वाले स्क्रब होते हैं ना स्टील वाले, आप उससे निकाल सकते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर आप उसे नया वाला ही ले, बर्तन धोने वाला ना ले, एकदम फ्रेश जो नया पैकेट से निकाले और आप इस तरीके से आलू के छिलके निकाल सकते हैं। सेम प्रोसेस आप गाजर के साथ कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना, इस तरीके से निकालेंगे तो इसमें मिट्टी बहुत होती है, मिट्टी भी सारी निकल जाती है। गाजर में भी कभी-कभी क्या होता है ना, अंदर अंदर में मिट्टी लगे होते हैं, तो इस तरीके से आप गाजर आलू को इस तरीके से स्क्रबर से निकाल सकते हैं। तो चलिए आलू तो मैंने छील ही लिया है, तो इसके साथ इसकी सब्जी भी बना लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने आलू को दो दो फाड़ में कर लिए हैं। अब इसे हम जो फोक होता है ना उस तरीके से छेद कर लेंगे, ताकि इसके अंदर सब्जी का ग्रेवी अच्छी तरीके से अंदर तक जाए। तो ये भी तैयार हो गया। अब चलिए फटाफट एक हम मिक्सचर बना के तैयार कर लेते हैं। मिश्रण तैयार करेंगे तो उसके लिए मैंने मलाई ली है और उसी के साथ दही ली है। तो घर की मलाई जो दूध की निकालते हैं मैंने वही लिया है, तीन से चार चम्मच, और दही भी मैंने सेम ही लिया है। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर दो छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और आधी छोटी चम्मच आलू दम मसाला और एक चम्मच गरम मसाला लेंगे और कसूरी मेथी भी डाल देंगे साथ में, इसे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। नमक स्वाद अनुसार ऐड करें और इसी के साथ अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इन सबको करेंगे अच्छे से मिक्स और अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने आलू को कट करके रखा था, इस तरीके से इसे डालकर अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे एक घंटे के लिए हम ढक के रख देंगे। तब तक हम दूसरा काम भी कर सकते हैं। और देखिए एक घंटे बाद ये मैं आलू दिखा रही हूँ, अच्छी तरीके से मैरिनेट हो गया है। अब कढ़ाई को करेंगे गरम और उसमें डालेंगे तेल, सरसों का तेल ले यहाँ पर। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने आलू को मैरिनेट करके रखा था वो डालेंगे। बस अब कुछ नहीं करना, इसे ढक के पकाना है, कुछ ऐड नहीं करना है इसमें। ढक के आप इसे चार से पाँच मिनट फर्स्ट पका ले और उसके बाद एक बार इसे इस तरीके से चला ले, ऊपर नीचे कर ले ताकि आलू अच्छी तरीके से पक जाए।
और ढक के वापस हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे, लेकिन कम आंच रखें। पाँच से टोटल इसे पंद्रह से सत्रह मिनट पकाएंगे। और ये देखिए सब्जी हमारी तैयार हो गई है। आपको कट करके भी मैं दिखाती हूँ। बस इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अगर नमक कम हो तो थोड़ा सा आप नमक ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये सब्जी बनके तैयार हो गई है। चलिए आलू दम के साथ एक चटपटा सा पराठा बनाते हैं। तो अभी सर्दियों के सीज़न में पत्ते वाले प्याज भी बहुत आते हैं और इसी के हम पराठे बनाएंगे। तो मैंने अब आटा लिया है और ढेर सारा पत्ते वाले प्याज लिए हैं। अब इसमें नमक डालेंगे, थोड़ी सी मिर्च डालेंगे। अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा खस्ता बने तो आप इसमें एक दो चम्मच तेल या घी ऐड कर सकते हैं। बस अच्छी तरीके से पहले इसे मिक्स कर ले और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगा के तैयार कर ले। पहले पानी ना डालें, प्याज के पत्तों को जब डालें तो उसे अच्छी तरीके से हाथों से मसल मसल के आटे को मिक्स कर ले। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगा के तैयार कर ले। और ये आटा भी तैयार हो गया। अब इसके हम पराठे बेल लेंगे और जिस शेप में आप पराठा बनाना चाहते हैं बना लें और इसे गर्मा गर्म तवे के ऊपर डाल के सेक लें। अब पराठे को आप घी से, बटर से, तेल से जो पसंद हो आपको लगा के भरपूर तेल घी लगाए और अच्छी तरीके से दबा के सेक ले। और ये गर्मा गर्म हमारा पत्तों वाला प्याज का पराठा और ये दही वाले आलू जो झटपट से बनके तैयार हो जाते हैं, आप देख सकते हैं। तो आपको आज इसमें से कौन सी रेसिपी अच्छी लगी और कौन सा टिप अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.